सभी बच्चों को नमस्कार। आज हम आपकी वर्कशीट नंबर छिहत्तर, क्लास दसवीं हिंदी मीडियम, जो कि आपको 22 जनवरी को करनी है, उसको डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात करते हैं तो अभी आपकी जो रिवीजन वर्कशीट चल रही है, पहला पार्ट कंप्लीट हो गया था, अब हमने दूसरा पार्ट शुरू करना है, अम्ल क्षारक तथा लवण। सबसे इंपॉर्टेंट जो इसकी है रासायनिक अभिक्रियाएँ, अम्ल की और क्षारक की। अम्ल अगर धातु के साथ अभिक्रिया करता है तो लवण और हाइड्रोजन बनता है, आप देख सकते हो जिंक और एचसीएल के अंदर। अमल अम्ल अगर धातु हाइड्रोजन कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट दोनों में से किसी के साथ भी करेगा, लवण कार्बन डाइऑक्साइड और जल ही बनेगा। तो आप देख सकते हो दोनों रिएक्शंस। अम्ल अगर क्षारक के साथ अभिक्रिया करेगा तो लवण तथा जल बनेगा, जिसको कि उदासीनीकरण अभिक्रिया भी कहा जाता है। और अगर अम्ल प्लस धातु ऑक्साइड है तो लवण तथा जल बनेगा। तो ये सारी इक्वेशंस जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इनको जो है याद करोगे। इसी तरह से क्षारक के साथ जब कोई धातु अभिक्रिया करती है तो लवण तथा हाइड्रोजन मोस्ट इंपॉर्टेंट रिएक्शन है कि सोडियम हाइड्रोक्साइड के साथ जिंक जब कर रहा है तो सोडियम जिंकेट बोलते हैं इसको, और हाइड्रोजन गैस निकल रही है। धातु कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट के साथ क्षारक कोई अभिक्रिया नहीं करता। क्षारक और अम्ल की अभिक्रिया वही उदासीनीकरण अभिक्रिया हो गई आपकी, और क्षारक और ऑक्साइड के साथ में करेंगे तो लवण तथा जल बनेगा। दो गैसें ज़्यादातर निकल रही हैं, एक कहीं हाइड्रोजन या कार्बन डाइऑक्साइड, दोनों का टेस्टिंग जो है आपको पता होना चाहिए कि हाइड्रोजन गैस अगर निकलती है तो उसको जांचने के लिए हम क्या करेंगे, जहाँ से गैस निकल रही है वहाँ पे जलती हुई मोमबत्ती लेके आएंगे। अगर पॉप ध्वनि आ रही है तो ये दर्शाती है कि निकलने वाली गैस हाइड्रोजन है। इसी तरह से कार्बन डाइऑक्साइड की जांच के लिए हम क्या करेंगे, उत्पादित गैस को चूने के पानी में प्रवाहित कर देंगे। ये वाली इक्वेशन आप देख सकते हो। अगर वो दूधिया हो जाता है अधिक मात्रा में तो इसका मतलब कार्बन डाइऑक्साइड, और अधिक मात्रा में जब प्रवाहित करेंगे तो वो दूधियापन गायब हो जाएगा, जिसको कि कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट कहते हैं। वो भी एक इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। प्रश्न उत्तरों की बात करें तो जो है आपका सबसे पहले अभिक्रियाओं को पूरा करना है। आप देख सकते हो sodium carbonate HCl, copper oxide HCl, sodium hydroxide HCl and zinc और NaOH। तो सबसे इंपॉर्टेंट रिएक्शन मैं बार बार कह रहा हूँ सोडियम जिंकेट की है। अंडे के छिलकों को नाइट्रिक अम्ल में डालने से क्या होगा, अंडे के छिलके जो है कैल्शियम कार्बोनेट होता है उनके अंदर, नाइट्रिक अम्ल में डालेंगे तो कैल्शियम नाइट्रेट बनेगा, कार्बन डाइऑक्साइड गैस निकलेगी और जल निकलेगा। हाइड्रोजन गैस निकलने की और इसके जलती हुई मैच स्टिक लाकर परीक्षण किया जाता है। अगर पॉप की आवाज़ ये पुष्टि करता है कि जारी गैस हाइड्रोजन है, जब एचसीएल अम्ल की धातु की अभिक्रिया के दौरान जब H2 निकलती है। सोडियम कार्बोनेट में तनु एचसीएल डालने पर आप तुरंत क्या देखते हैं कि कुछ बुलबुले से निकलेंगे कार्बन डाइऑक्साइड के, और साथ में सोडियम क्लोराइड जल तथा CO2 हो गया। जिंक और डाइल्यूट HCl के रिएक्शन में जिंक क्लोराइड और हाइड्रोजन गैस का निष्कासन होता है। दही और खट्टे पदार्थों को तांबे के बर्तनों में क्यों नहीं रखना चाहिए, क्योंकि ये प्रतिक्रिया विषाक्त यौगिकों के गठन को आरंभ करेगी जो मानव उपयोग के लिए अयोग्य हो सकती है और भोजन को विषाक्तन का कारण बन जाती है।
चूने के पानी में अत्यधिक मात्रा में CO2 प्रवाहित करने पर पहले दूध या सफ़ेद या बाद में रंगीन क्यों हो जाता है? क्योंकि यहाँ पर जो है कैल्शियम बाइकार्बोनेट का गठन होगा जो कि पानी में रंगीन और घुलनशील होता है। तो पहले आप देखोगे कैल्शियम कार्बोनेट बन रहा है, फिर कैल्शियम कार्बोनेट में हम दोबारा से जब कार्बन डाइऑक्साइड पास करते रहेंगे तो कैल्शियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो है बन जाता है ये H C O three whole twice. उसके बाद में तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की अभिक्रिया जिंक धातु से करवाने पर हाइड्रोजन गैस निकलती है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की सोडियम कार्बोनेट के साथ अभिक्रिया करवाने पर रंगीन गंधहीन गैस उधर उत्सर्जित होगी, कार्बन डाइऑक्साइड। और उस अभिक्रिया का नाम जिसमें अम्ल और क्षारक की अभिक्रिया के प्रमुख लवण तथा जल बनते हैं, तो ये उदासीनीकरण अभिक्रिया है और एच सी एल और एन ओ एच की अभिक्रिया आप इसमें दिखा सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको वर्कशीट की एक्सप्लेनेशन पसंद आए।